और DNA के अंत में आज के इतिहास पर नजर डालते हैं। आज ही के दिन 1861 में आगरा में मोतीलाल नेहरू का जन्म हुआ था। मोतीलाल नेहरू भारत के स्वतंत्रता आंदोलन का अहम हिस्सा थे। देश के नामी वकील मोतीलाल नेहरू भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के पिता थे। मोतीलाल नेहरू ने 1919 में the independent नाम के अखबार की शुरुआत की थी और इलाहाबाद में आनंद भवन का निर्माण भी मोतीलाल नेहरू ने ही करवाया था। 1844 में आज ही के दिन मशीन की मदद से बनाया गया दुनिया का पहला बर्फ का मैदान जनता के लिए खोला गया था और इसका नाम था ग्लेशियरियम। 1889 में आज ही के दिन पेरिस की पहचान कहे जाने वाले आईफल टावर का आधिकारिक तौर पर उद्घाटन हुआ था। हालांकि उस समय आईफल टावर में लिफ्ट बनकर तैयार नहीं हो पाई थी और इस वजह से इसे देखने आए लोग इसके सबसे ऊंचे हिस्से में 1710 सीढ़ियां चढ़कर पहुंचे थे। आईफल टावर को गुस्टाव आईफल ने डिजाइन किया था। गुस्टाव आईफल ने आईफल टावर में बने अपने प्राइवेट अपार्टमेंट में मशहूर वैज्ञानिक थॉमस एल्वा एडिसन को आमंत्रित किया था, जहां एडिसन ने उन्हें अपने हाथों से बनाया हुआ फोनोग्राफ गिफ्ट किया था। और फादर ऑफ साइको एनालिसिस यानी मनोविज्ञान के जनक कहे जाने वाले न्यूरोलॉजिस्ट सिगमंड फ्रायड का जन्म 1856 में आज ही के दिन हुआ था। मनोविज्ञान और मानसिक रोगों की चिकित्सा में साइको एनालिसिस कहीं ना कहीं काम आता है, उसकी कहीं ना कहीं जरूरत होती है। The interpretation of dreams and studies on hysteria जैसी किताबों के जरिए सिगमंड फ्रायड ने अपने सिद्धांतों को लोगों के सामने रखा। आज सिगमंड फ्रायड के 160वें जन्मदिन पर गूगल ने भी अपना डूडल उन्हें समर्पित किया है। तो DNA में आज इतना ही। अब वीकेंड इंटरवल का वक्त हो गया है, इसलिए हम आपके सुखी और सुरक्षित वीकेंड की कामना करते हैं। अब आपसे हमारी मुलाकात होगी सोमवार रात 9 बजे, जब हम कुछ और नई और बड़ी खबरों का DNA टेस्ट करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।